जबलपुर में दुकानदार से सामान खरीद कर बिल का भुकता नहीं करने वाले ASI Rentries Sink को SP ने सस्पेंट कर दिया है ASI ने पकारिया माबल्स पॉली पॉथर से टाइल समेत कई सामान खरीदे थे जिस पे वो पत का गलत अस्तिमाल करके तीन लाग से ज़्यादा का भुकता नहीं करा रहा था माबल्स पॉलसाई के शुकायत पर SP ने ASI को सस्पेंट करके लाइन हाजर कर दिया है यह है सार 2020 का मेरे पास से गवारिगार्ट में सब पुलिस वाले माल वगर लिया तो मुझे कभी कोई दिक्कत नहीं है लेकिन फिर एक रंजी से करके थे यह भी मिर से माल लेके तो मैंने विश्वास पर इनको माल दिया कि पैसा आज यगा निनों मुझे ब्लैंक चेक दिया था लेकिन बाद में फिर एक दिल साल हो गया को रोग गया बीच में तो मुझे बोलने लगे पैसा आ जा रहा है कल आ जाए तो मैं अधिशनल एक पी सर के पास गया वहां गया दिया फिर सीम हल पैंब भी चपकी मैं डाला तो वहां से फिर मैं डिया ऑफिस गया वहां पर उमा कांत आर्मो मैडम है उन्होंने मेरी साहिता की मुझे पैसे ज़ान से जब इनको रंजी सर को बलाय तो उन्होंने उनसे भी अबजिता से बात की एक कावेदक है आभास पागारिया यह पुलिस के वश अधिकारियों से लगातार सिकायद कर रहा था कि एक पुलिस अधिकारी के दुआरा उसका पैसा वापस नहीं किया जा रहा है पैसा वापस करना उसने कुछ उसकी दुकान से टाइल्स अधिकारा समान लिया था उसका पैसा बनता था वो उसका दुटान नहीं किया जा रहा है इस रिकायत पर से एम हेल पेन लगा रहा था और पुलिस के दौरा उसमें जाजबी की गई थी तो यह पाया गया कि इसके दौरा अपना मकान बनानी के लिए समान लिया गया है और पैसे को लेकर के उसने एक चैक भी दिया था चैक उसके यहाँ एक आगजनी की खटना हुई थी वो चैक जल गया था उसके बास से विबात प्रारम भुवा और प्रथम दिश्ट्या इस पुलिस अधिकारी की भूमिका संदिग्द पाई गई और इसलिए पुलिस अधिक्ष आग जावलपुर के द्वारा उसको निलंबित किया गया है